खमा गणेशा, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel पर। तो आज मैं आपको काचरा और हरी मिर्ची की सब्जी बनाकर बताऊंगी। अभी बरसात का मौसम आ गया और खेतों में और दुकानों पर काचरा मिलना शुरू हो गया है, तो इसलिए मैं आज आपको काचरा और हरी मिर्ची की सब्जी बनाकर बताऊंगी। यह काचरा है, यह वजन में लगभग 300 ग्राम के करीब है। यह अच्छा पका हुआ काचरा है। ये जो छोटी छोटी होती है इनको तो हम काचरी बोलते हैं, और यह छोटी होती है और ये बड़ा वाला काचरा होता है जो पककर फिर काकड़ी बन जाता है। तो मैंने ली है तीन हरी मिर्ची जिसे मैं काट लूँगी। तो सबसे पहले हम काचरा को छीलेंगे। जितना पतला हो सके आप इसका छिलका उतारिए, एकदम धीरे धीरे और पतला पतला इसका छिलका निकाल लेंगे। छोटे छोटे जो काचरी होते हैं जिसको कचरी भी बोलते हैं, उसकी सब्जी भी अच्छी होती है। उसके भी वीडियो मेरे चैनल पर कई है डाले हुए हैं, आप देख सकते हैं। लेकिन ये बड़ा वाला काचरा होता है, इसकी सब्जी भी बहुत अच्छी होती है। तो काचरे को छील लिया है और बीच में से काट कर दो टुकड़े कर लिए। वैसे आप चाहे तो हाथों से इसके बीज और जो गूदा होता है वो निकाल सकते हैं, लेकिन चम्मच की सहायता से यह बहुत ही आसानी से निकल जाता है। तो आप इस तरह से छोटा चम्मच लेकर खुरच कर इसे निकाल लें। तो ये देखिए सिर्फ काचरे काचरा बचा है और ऐसे ही हम जो दूसरे वाला है इसमें से भी निकाल लेंगे। यह स्वाद में थोड़ा सा खट्टा होता है काचरा। तो बीज हमने सारे निकाल लिए हैं, अब हम इसको काट लेंगे। पहले तो हम इसे लंबा लंबा काट लेते हैं। वैसे तो अब सिटी में दुकानों पर यह बारह महीने ही मिल जाता है, लेकिन जो बरसात के दिनों में खेतों में काचरा लगता है उसका तो स्वाद ही अलग है और उसकी सब्जी ही अलग होती है। तो अब बरसात का मौसम आ गया और खेतों में यह काचरा मिलना शुरू हो गया है। तो यहाँ पर मैंने काचरों को जैसे हम आलू काटते हैं वैसे काट लिया है। तो अब हम सब्जी बनाना शुरू करते हैं। गैस रखकर मैंने तीन चम्मच तेल लिया है। तेल और मिर्ची आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं, क्योंकि ये जो देसी सब्जियां होती है उसमें थोड़ा मिर्च मसाला तेज हो तो वो सब्जियों का स्वाद ही अलग लगता है और अच्छा लगता है, लेकिन आप अपने हिसाब से ले सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने चौथाई चम्मच राई डाल दी, आधा चम्मच जीरा डाल दिया। जीरा और राई थोड़ा भुन गए तो हमने जो तीन हरी मिर्ची काटी थी वो डाल दी और हल्का सा इसे भी भून लिया है। और अब जो हमने काचरे काटे थे वो भी इसमें डाल देंगे। अब धीरे गैस पर हम दो से तीन मिनट इसे हल्का सा भून लेंगे। लगातार हम इसमें चम्मच चलाते रहेंगे। तो माफ़ कीजिएगा, यहाँ पर हमारे लाइट चली गई है, तो अब हम सूर्य देव की रोशनी में ही इसे शूट कर रहे हैं। तो यहाँ पर हमने आधा चम्मच हल्दी पाउडर डाला है और एक चम्मच डाला है धनिया पाउडर और एक चम्मच ही डाला है लाल मिर्ची पाउडर। अगर आपकी हरी मिर्ची तीखी है और तो आप लाल मिर्ची कम डाल सकते हैं, लेकिन मैंने जैसे कहा यह देसी सब्जी है, इसमें थोड़ा तीखा हो तो सब्जी अच्छी लगती है। तो यहाँ पर आधा चम्मच मैंने नमक डाला, नमक आप अपने स्वाद के अनुसार डालिए और एक चम्मच डाल दिया है लहसुन पिसा हुआ।
और अब धीमे गैस पर इन मसालों को हम इस सब्जी के साथ भून लेंगे। तो बढ़िया हमने मसालों को सब्जी के साथ भून लिया है और अब हम यहाँ पर पानी डालेंगे। मैंने थोड़ा थोड़ा करके एक कप के करीब पानी डाला है। ये भी इसके पकने पर है। कई बार जो काचरा होता है वो थोड़ा कड़क होता है तो उसको पकने में थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लगता है, लेकिन यह काचरा इतना ज़्यादा पका हुआ न, मतलब कच्चा नहीं था, थोड़ा काफ़ी पका हुआ था, ज़्यादा कड़क नहीं था। तो यहाँ पर मैंने करीब एक कप के पानी डाल दिया। तो वो आप अपने हिसाब से देख लीजिए कि आपके काचरे को पकने में कितना टाइम लगता है और आपको जो ये रस्सा है वो कितना चाहिए, उस हिसाब से आप इसमें पानी डाल दिए। तो मैंने यहाँ पर करीब सात आठ मिनट इसे पका लिया है मीडियम फ्लेम पर। तो ज़्यादा इसको गलाना नहीं है, गले हुए काचरे की सब्ज़ी अच्छी नहीं होती। दबाकर आप चम्मच से देख लीजिए काचरा अपना अच्छा पक गया है और जो इसका रस्सा है वो भी थोड़ा गाढ़ा हो गया। और मुझे इतना ही रस्सा चाहिए, अगर आपको ज़्यादा चाहिए तो आप पानी ज़्यादा डाल सकते हो। तो लीजिए हमारे काचरा हरी मिर्ची की सब्ज़ी तैयार है। अब मेरे पास तो ताज़ा हरा धनिया था नहीं, तो मैंने सूखा हुआ जो हरा धनिया आता है वो डाल दिया। हमारे गांव में हर वक्त हरा धनिया उपलब्ध नहीं होता तो हम सूखा कर रखते हैं। तो लीजिए हमारी सब्जी चटपटी मसालेदार काचरा हरी मिर्ची की सब्जी तैयार है। ये साल में सीजन में बहुत ही बढ़िया बनती है और खाते हैं। और आप इसे बाजरे के सोगरे के साथ घी लेकर खाइए और अंगुलियां साथ खाएंगे। तो आप भी बनाइए इस बरसात के मौसम और खाइए। अगर ये वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और सब्सक्राइब करें।